वर्ट अप में बूम बूम बुम्रा का बवाल रफ्तार के सुल्तान शामी का धमाका कुलदीब की फिर्की में फ़स गए बल्लेबाज टीम इंडिया वर्ल कप में अब तक अजे है रोहिश शर्मा की कप्तानी में टीम ने अब तक 6 मैच खेले और सभी में जीत हासिल की है 12 पॉइंट के साथ रोहिट अन कंपनी पॉइंट टेबल में टॉप पर है टीम इंडिया को नम्मो वन बनाने में भारतिय गेंदबाज सुपरस्टार सावित हुए है 6 मैचों में टीम इंडिया की गेंदबाजों ने 55 विकेट जटके हैं यानि हर बार गेंदबाजों ने धावा बोला है अगर एक एक करके सब की गेंदबाजी पर नज़र डाले तो जस्पीत बुमरा ने 6 मैचों में 14 विकेट जटके हैं दो मैच खेलने वाले मुहमिश शमी नौ विकेट ले चुके हैं सिरास का मामना थोड़ा फिका रहा है उन्होंने 6 मैच में 6 विकेट अपने नाम किये है तो कुल्दी प्यादव के नाम 6 मैचों में 10 विकेट है रविंद्र जडीजा 8 विकेट तो वहीं मीडियम पेसर शार्दुल ठाकूर 2 विकेट जटक चुके है हारदे का भी चोटिल है वो भी 4 मैचों में 5 विकेट चटका चुके है तीम इंडिया की गेंदबाज पावर प्ले में सबसे कंजूस साबित हुए है इनकी एकॉनमी 5 से भी कम की है पहले 10 ओवर्स की बात करें तो भारती गेंदबाज अब तक 9 विकेट ले चुके है सबसे ज़्यादा 4 विकेट भारती गेंदबाजों ने इंग्लैंड के खिलाफ जटके थे टीम इंडिया का गेंदबाजी डिपार्टमेंट फुल आक्शन में है टीम इंडिया अगर वार्ड कप जीटती है तो गेंदबाजों का इसमें एहम रोल होगा